Hi guys, welcome back. तो आज की इस वीडियो से हम अपने HTML5 का जो कोर्स है वो स्टार्ट करेंगे, जिसके अंदर हम अपनी HTML5 को पूरी तरह से देखेंगे कि कैसे इसको सीखना है, कैसे इसका जो फ्लो रहेगा वो देखेंगे। तो उसके लिए जो है सबसे पहले जो हमारे पास जो आपकी समझ लो मिनिमम रिक्वायरमेंट रहेगी वो एक तो लैपटॉप रहेगा या कंप्यूटर रहेगा, और उसके बाद एक गुजारे लायक हो लेकिन हो इंटरनेट स्पीड हो, और उसके बाद जो है यहाँ पे सबसे पहले जो है आपके लगेगा एक वी एस कोड लगेगा, या आप यहाँ पे जाके यहाँ पे सबलाइम टेक्स्ट एडिटर, ठीक है, वो डाउनलोड कर लो, या फिर कोड ब्लॉक वो डाउनलोड कर लो, ठीक है, इन तीनों में से कोई भी कर लो। लेकिन जो web development के लिए है वो या तो वो सबलाइम टेक्स्ट चलता है या फिर अपना हमारा जो फेवरेट है वो वी एस कोड चलता है। तो आप यहाँ पे जाओ और यहाँ पे जाके इसको डाउनलोड करो। यहाँ से मैक के लिए है, विंडो के लिए है, और उसके बाद जो है यहाँ पे उबंटू के लिए है, ठीक है। यहाँ पे जाके इसको डाउनलोड करके सिंपल इसको इंस्टॉल कर लो, ठीक है। ये जो है ये मिनिमम रिक्वायरमेंट रहेगी। और आज की इस वीडियो से जो हम सिर्फ आप जो है वो HTML5 का जो है सिर्फ ओवरव्यू introduction ही समझ लो वही देखेंगे कि इसके अंदर जो है कि ये क्या है, ये कैसे इसका फ़्लो है, कैसे काम करता है। तो यहाँ पे जब मैं सबसे पहले यहाँ पे एक ना फोल्डर बना लूँगा अपना, फर्स्ट यहाँ पे बेसिक इंट्रो डॉट HTML, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे ये जो है इसकी जो पहली जो है यहाँ से ये HTML नहीं आएगा, यहाँ से मैं हटा रहा हूँ इसका जो फोल्डर है, ठीक है। तो इस फोल्डर को यहाँ पे ये देखो ये एक एरो आ रहा है, इसको इसका मतलब है ये फोल्डर ओपन है। और यहाँ पे जाके ये देखो फाइल न्यू फाइल का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करो, देन यहाँ पे एक फ़ाइल बना लो इंडेक्स, ठीक है। ये कोई भी फाइल है, अगर आप इसको सिर्फ बगैर किसी एक्सटेंशन से बनाएंगे तो ये देखो ये सिर्फ एक टेक्स्ट फाइल आई है, यहाँ पे आप सिर्फ टेक्स्ट लिख सकते हैं। लेकिन अगर आपको अपना HTML लिखना है तो इसके लिए यहाँ पे जो है सबसे जो आपको ज़रूरी है वो है यहाँ पे इसकी जो है एक्सटेंशन हो वो HTML, ठीक है। <clears throat> तभी आप यहाँ पे जो है इसके अंदर जो है HTML लिख पाएंगे। तो सबसे पहले जो HTML है ये होती है हमारी ये HTML जो है इसका स्टैंड एंड फॉर जो होता है वो होता है हमारे पास हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है।
मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है, यानी हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज का, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज का मतलब <clears throat> जो है वो है ये है कि जो ये जो हमारे पास हाइपर टेक्स्ट है इसका मतलब होता है कि हम अपने इस वेब पेज को दूसरे के ऊपर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यानी अगर मैं आपको ये बताऊं कि इसकी डेफिनेशन के हिसाब से कि ये आपको रेफ़र करता है to the way in which web pages are linked together linked together, यानी इसके अंदर जो जितने भी वेब पेजेस हैं वो लिंक होते हैं, वो एक दूसरे के ऊपर ट्रांसफ़र करते हैं। ये कैसे ट्रांसफ़र करते हैं ये हम देखेंगे। इससे पहले जो है मैंने अपने चैनल के ऊपर कई वीडियो डाली हुई है मल्टीपल पेजेस वाली वेबसाइट के ऊपर, वहाँ पे आप देख लें कि कैसे एक हम जो है अबाउट अस जो है कंटेक्ट अस उस पेजेस के ऊपर हम स्विच कर जाते हैं। यानी ये जो है एक पेज से दूसरे पेज के ऊपर स्विच करने के लिए यूज़ होती है। और उसके बाद जो है ये जो हमारे पास है मार्कअप लैंग्वेज है, ये एक मार्कअप, मार्क होता है निशान, ठीक है। यानी ये एक हम यहाँ पे एक निशान लगा देते हैं, यानी कोई मार्क लगा देते हैं, ठीक है, कि यहाँ पे क्या होगा। अगर मैं आपको यहाँ पे कोई भी यहाँ यहाँ से कोई भी एक रैंडम वेबसाइट गूगल की चलो खोल लेते हैं, गूगल डॉट कॉम, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे कुछ आया नहीं है, यहाँ पे हमारे ज़रूरत के मुताबिक कुछ आया नहीं है। यहाँ पे मैं डब्ल्यू थ्री स्कूल की खोल लेता, डब्ल्यू थ्री स्कूल सी सी नहीं, यहाँ पे हम जो है इसको जो लेके आएंगे, ये क्या कर रहा है, W three H T M L course, ठीक है। ये मैं यहाँ से वैसे ही बस इसको कर रहा हूँ, ठीक है। ये जो है हमारे पास ये है हमारे पास एक वेबसाइट है, इसके अंदर जो है यहाँ पे ये स्विच तो ये जो होगी स्विच, यानी हमारा हाइपर टेक्स्ट होगा वो या एक से दूसरे वेब वेब पेज के ऊपर जाएगा। लेकिन जो मार्कअप लैंग्वेज है यहाँ पे ये देखो, ये हमारे पास एक हेडिंग है, ये एक पैराग्राफ होगा, ठीक है। कोई भी यहाँ पे उसने मार्क लगाया हुआ है, यानी ये नहीं है कोई एक ही टैग वगैरह का यूज़ किया है। ये टैग या एलिमेंट क्या होता है ये हम आने वाली वीडियो में ज़रूर देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो है उसने कुछ लिखा हुआ है अपना एलिमेंट, कुछ भी अपना टेक्स्ट दिया हुआ है। यहाँ पे ये एक हेडिंग है, यहाँ पे ये जो एक तस्वीर है या लोगो है, ठीक है। ये सब चीज़ें जो है यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे एक इनपुट फील्ड भी आ रही है, यहाँ पे सर्च है, यहाँ पे ये देखो इमेज के, यहाँ पे वॉइस से, ये सब चीज़ें जो होती हैं ये ये आपको डॉक्यूमेंट के अंदर आप इनको बताते हैं वेब ब्राउज़र को, यहाँ पे यह चीज़ डिस्प्ले डिस्प्ले हो, यहाँ पे यह चीज़ डिस्प्ले हो। यानी ये देखो यहाँ पे यहाँ पे गूगल आ रहा है, यहाँ पे एक इनपुट फील्ड आ रही है और यहाँ पे ये साइन अप का बटन आ रहा है, साइन इन का। तो इसे यह कैसे मालूम पड़ा कि यहाँ पे साइन इन का बटन लाना है, यहाँ पे गूगल का जो लोगो है वो लेके आना है। ये सब जो है ये हम कंट्रोल करते हैं, ये हम अपने वेब ब्राउज़र को बताते हैं कि इसका स्ट्रक्चर जो है वो कैसा रहेगा। यानी ये जो हमारे पास H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट जो होती है, यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊँ H T M L, C S S and JavaScript, ठीक है, यहाँ पे जो है इसको मैं इमेजेस के अंदर जाऊँगा, शायद कोई इमेजेस अच्छी मिल जाए। यहाँ पे ये देखो, ये मेरे पास लिंक्डइन से एक मैंने वैसे एक इमेज मुझे मिल गई है। यहाँ पे इसको ओपन करूँगा मैं, अगर ओपन हो जाए तो। ठीक है, ये देखो यहाँ पे ये, ये कोई और ही चीज़ आ गई। यहाँ पे जो है यहाँ पे एक इमेज आनी चाहिए थी, कहाँ पे गई इमेज? यहाँ पे ये देखो, ये एक इमेज है। यानी HTML जो है वो हमारा एक स्केलेटन होता है, यानी ये इंसान जैसे ये होता है उसके अंदर यहाँ पे सिर्फ हड्डियाँ हैं, लेकिन जो हमारे पास जो स्केलेटन है, हड्डियाँ हैं, वो एक पूरा इंसान नहीं है। ठीक है, और उसके बाद जो सी एस एस है वो ऊपर की स्किन है, लेकिन अगर आपके पास सिर्फ जो हड्डियाँ हो, स्केलेटन हो, स्किन हो, लेकिन फिर भी आप किसी काम के लिए, क्योंकि आपको जब पता ही ना हो कि आपको करना क्या है, तो आप बेशक जितने मर्ज़ी खूबसूरत हों, जैसे मर्ज़ी हों, लेकिन जब तक आपको ये पता ही नहीं है कि आपको करना क्या है, कैसे नहीं करना है, ये काम कैसे होगा, तो कैसे आपको इधर से उधर स्विच होना है, तब तक कोई आपका फ़ायदा नहीं है। लेकिन जावास्क्रिप्ट जो है ये ब्रेन होता है किसी वेबसाइट का, यानी यहाँ पे जो है हम कोई भी जो वेबसाइट, यहाँ पे मैंने इसको लिंक यहाँ पे क्लिक किया तो उसने मुझे इस फाइल के ऊपर ट्रांसफ़र कर दिया, यानी इस वेबसाइट के लिंक्डइन की इस वेबसाइट के ऊपर मुझे इसने ट्रांसफ़र कर दिया। ठीक है, तो ये होता है हमारा जावास्क्रिप्ट, यानी हमारी HTML हमारा एक स्केलेटन रहेगा, सी एस एस हमारी स्केल रहेगी, जावास्क्रिप्ट जो हमारा ब्रेन है, और हमारा ब्रेन ही हमें ए, कोई भी हमें इंस्ट्रक्शन हमारा ब्रेन देता है कि ये काम ऐसे नहीं ऐसे करो। ठीक है, चाहे आप एक ऐसा इंसान जो खूबसूरत चाहे ये ज़्यादा ना हो, लेकिन उसे अकल हो कि ये काम कैसे होना है, वो एक ऐसे इंसान से बेहतर है जो बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो लेकिन उसे ये ना पता हो कि उसे करना क्या है। ठीक है, तो ये हमारी H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट होती है। तो यही है हमारा। ये देखो, अगर मैं आपको यहाँ पे लेके आऊँ, यहाँ ये, यहाँ से ये इसी के अंदर ये हमारी जो है HTML रहेगी, ये हमारे यहाँ पे ये जो दिख रहा है ये, और जो इसकी जो खूबसूरती है ये हमारी सी एस एस है, और ये हमें एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर रहा है। ये जो है ये हमारी जो है जावास्क्रिप्ट है। अगर मैं आपको इसके इंस्पेक्ट के ऊपर लेके जाऊँ ना, यहाँ पे, यहाँ पे होगी हमारी कुछ सी एस एस की फ़ाइल लिंक होगी, मैं आपको दिखाता हूँ एक मिनट। यहाँ से हमारी जो है बॉडी हो रही है, यहाँ पे H T M L head tag है, और यहाँ से यहाँ पे जो है यहाँ पे नहीं दिख रहा। एक मिनट, एक और वेबसाइट है जहाँ से मैं लेके जा रहा हूँ, कोड विद हैरी के ऊपर। ठीक है, आपने हैरी सर कोड विद हैरी की एक वेबसाइट है, मैं आपको लेके जा रहा हूँ इसके ऊपर, लर्न कोड ऑनलाइन। ठीक है, यहाँ से इसको मैं अगर इंस्पेक्ट करूँ ना यहाँ से, तो यहाँ पे जो है आपको मिल जाएगा एक सी एस एस का कंसोल के ऊपर इधर आ जा रहा है। यहाँ से जो हेड टैग होगा हमारा, यहाँ पे लिंक फाइल, ये देखो यहाँ पे जो है, यहाँ पे उसने बहुत सारी फाइल्स जो है यहाँ पे ये देखो उनको ना लिंक किया हुआ है। ये देखो हमारी जितनी भी फाइल्स हैं, ठीक है। अगर मैं एक मिनट में देखना तो कि इसमें style dot C S S कौन सी है, ये हो गई लिंक हमारी स्क्रिप्ट के लिए है और जे एस के लिए है। और यहाँ पे जो है link file style dot C S S ये रही। यहाँ से मैं इस फाइल को ना मैं यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ। यहाँ पे ये देखो जैसे ही मैंने उसको डिलीट किया ना तो ये देखो उसकी सारी खूबसूरती है ना वो चली गई है। यानी पहले वो कैसी थी, यहाँ पे मैं अगर इसको दोबारा रीलोड करूँ ना तो ये देखो ये पहले कुछ ऐसे दिख रही थी, ये देखो कितनी अच्छी दिख रही है। लेकिन जैसे ही मैंने इसका ये जो नोड है इसको यहाँ से डिलीट किया, ये नहीं था, कौन से वाला था, ये स्टाइल शीट वाला था। ये नोड जो है मैंने इसको तो डिलीट नहीं हो रहा, हो गया डिलीट। ये ये देखो ये कितनी अब अजीब लग रही है। इसके जावा स्क्रिप्ट शक यहाँ पे ये देखना काम कर रही होगी, यहाँ पे जावा स्क्रिप्ट काम कर रही है, यहाँ पे चेंज हो रहा है, ठीक है। लेकिन उसके सी एस एस के फाइल ना होने की वजह से ये देखो अभी कितनी अजीब लग रही है। यहाँ पे ये देखो, ये देख लो ये कैसी है, ये देखो, ठीक है। तो ये होती है हमारी जो खूबसूरती है कुछ के अंदर जो हम स्टाइल डॉट सी एस एस से उसको खूबसूरती दे सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैं इसको दोबारा रिफ़्रेश करूँगा और यहाँ पे ये देखो ये दोबारा वापस से अपनी असल जो हालत है उसके अंदर आ गई है। तो इसके अंदर जो है यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे ना ये देखो अपना डार्क मोड लगा हुआ है कि आप कोई भी इसके अंदर लगा सकते हैं। इसको मैं थोड़ा ऊपर जाकर ना इसकी जो हमारे पास जो है स्क्रिप्ट डॉट जे एस होगी वो मैं हटा दूँगा। तो उसके अंदर जो है इसने कई फाइल्स ना लगा रखी हैं, तो यहाँ पे ना एक्चुअली दिख नहीं रहा है कि वो फाइल कौन सी है। लेकिन अगर मैं इसकी जावा स्क्रिप्ट की फ़ाइल भी हटा दूँगा तो ये सारा काम करना बंद हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है हमारा ये वर्किंग हो रही है, ये सारी ना हट जाएगी, ठीक है। तो ये हमारी H T M L, C S S और जावा स्क्रिप्ट का असल काम होता है। तो हम स्टार्ट जो कर रहे हैं वो अपनी HTML से कर रहे हैं और उसके ओवरव्यू जो यही था कि ये जो है किसी भी वेबसाइट का जो स्केलेटन होती है, ठीक है। तो इसके जो बेसिक जो एलिमेंट होते हैं उसके अंदर जो है हमारे पास, ये अगर मैं इसको यहाँ से हटाऊँ और यहाँ से सिर्फ अपनी HTML लिखूँ, ये होती है हमारी टोटल HTML जो हमारी एक डॉक्यूमेंट पूरा होता है। उसके अंदर जो हमारे पास होता है हेड टैग और उसके बाद जो है हमारे पास होता है हमारा बॉडी, ठीक है। ये दो टैग होते हैं, जो हमारा मेन टैग वो होता है HTML और उसके बाद जो है उसके बाद हमारा हेड टैग और उसके बाद हमारी बॉडी। हमारा जितना भी कंटेंट है हम जो भी लिखेंगे अपनी बॉडी के अंदर लिखेंगे और उसके बाद जो यहाँ पे जो है हेड के अंदर हमारे पास टाइटल रहेगा और उसके बाद कुछ मेटा tags रहेंगे, ठीक है। अभी टाइटल मैं बता रहा हूँ, उसके बाद जो है ये जो मेटा tags वगैरह इसके ऊपर मैं इंडिविजुअल एक पूरी वीडियो बना दूँगा, ठीक है। ये हमारे पास टाइटल रहेगा और ये जो टाइटल है मैं यहाँ पे ये लिख रहा हूँ कि लर्न ये learn the H T M L course. तो मैं इसको यहाँ से ये यहाँ से इसको मैं लाइव सर्वर से मैं ओपन कर रहा हूँ। ये लाइव सर्वर की जो एक एक्सटेंशन है ये है, आप इसको डाउनलोड इंस्टॉल कर लें, ठीक है। यहाँ पे जो ये देखो, ये ये लिखो क्या है यहाँ पे, ये देखो learn the HTML course, ये यहाँ पे ये टाइटल यहाँ से शुरू होता है, ठीक है। ये जो है हमारी HTML है, लेकिन इसके HTML के अंदर भी मल्टीपल वर्जन्स होते हैं, ठीक है। ये हमारी बेसिक HTML है, लेकिन अभी जो है वो हमारे पास जो है HTML5 है। तो उसके लिए जो है यहाँ पे हमारे पास एक बॉयलर प्लेट आती है, उसको यहाँ पे ये एक्सक्लेमेटरी यहाँ पे लगाओ ना <clears throat> तो ये आता है हमारे पास। ये देखो, ये हमारा जो है डॉक टाइप HTML, ये हमारे पास इंडिकेट करता है कि हम वेब ब्राउज़र के ऊपर जो वर्जन हम अपना रिलोड करेंगे वो हमारा वर्जन फाइव होगा HTML का। <clears throat> और उसके बाद जो है ये हमारी HTML जो असल HTML वो स्टार्ट होगी। और उसके बाद जो यहाँ पे ये जो लैंग ई एल लिखा हुआ है, इसका मतलब ये होता है कि ये जो है हमारे पास लैंग्वेज जो है वो इंग्लिश रहेगी। आप यहाँ से लैंग्वेज जो है वो चेंज कर सकते हैं, कोई भी लैंग्वेज लिख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद जो यहाँ पे हमारा हेड टैग है, ये हमारे मेटा tags हैं। <clears throat> ये जो बेसिक है ये जो है हमारे व्यू पोर्ट के लिए, ये हमारे रिस्पॉन्सिवनेस के लिए काम आते हैं, यानी ये जो है हमारी कितनी मोबाइल के अंदर कैसी दिखेगी, हमारे टैब के अंदर कैसी दिखेगी। और उसके बाद टाइटल जो है वो मैंने आपको बता दिया कि किसी भी वेबसाइट का जो टाइटल हमें ऊपर दिखता है वो हम यहाँ पे शो कराते हैं, ठीक है। HTML course ये हमारा यहाँ पे टाइटल होता है। इसको मैं यहाँ से ओपन कर रहा हूँ लाइव सर्वर से यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे इसको मैंने ये आ गया हमारे पास, ठीक है। ये है हमारे पास इसका हेड टैग। इसके अंदर हम टाइटल डाल सकते हैं, अपनी कोई भी फाइल जो सी एस एस की होगी या जावास्क्रिप्ट की फ़ाइल होगी उसको लिंक करेंगे। ये हम आगे सारा बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे, अभी बिल्कुल मैं ओवरव्यू दे रहा हूँ आपको इसके अंदर हमारे पास क्या क्या होगा, ठीक है। और उसके बाद जो है हमारे पास यहाँ पे कुछ है, इसके अंदर जो टैग है ये हमारे पास सब टैग है। यहाँ पे ये हमारा HTML टैग है, ये हमारा हेड टैग है और उसके बाद ये हमारा बॉडी टैग है, ठीक है। यही होगा हमारे पास टोटल जो है, इसी के अंदर हम अपनी कंटेंट है वो सारे का सारा कंटेंट लिखेंगे। और कैसे लिखेंगे ये हम अपनी आने वाली वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि कैसे बॉडी के अंदर कौन से टैग लिखने हैं, मेटा, और उसके बाद हेड के अंदर कौन से टैग लिखने हैं। तो ये हमारी टोटल जो HTML का जो ओवरव्यू है इसी के अंदर है, ठीक है। तो इंशाल्लाह मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। तो इंशाल्लाह मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो। तो बाय बाय।